एक किसी कार को 120 दिन में, 2500 दिन में, 27-25 दिन काम करते हैं उसके लगार बी काम शोड़कर चला जाता है अकेला काम करते रहा था है 15 दिन वाद C, B के अस्थान पर सामिल हो रहाता है कार 40 दिन में तो C कितने दिन में तो आसान कुष्चन है एक सो बीस और डेर सो से कटने वाली राज थी, फेशो लाने के लिए बिद्यार थी जी, पांच, चार, जी सही है, अब सी कि, पाचीन दिन तक एक साथ काम किये, पाचीन दिन काम अद्धा पाचीन अमा, ता छेशो में दूसो पाचीन काम हो गया, बागी तेन सो पाचतर बिना लिखे पहले बना रहे हैं, पी काम छोड़ दियार ए, अकेले पंद्रा दिन करते रहा हैं, अकेले कही दिन, तब पंद्रा दिन काम अद्धा पंद्रा पचे, और हो गया, बचा कितना, तीन सो काम, अब कह रहा है, पंद्रा दिन बाँ, सी, बी क अस्थान पर आ गया, बी मन्दा जो चला गया था, उसके यह पर कौन आ गया, तो सी आने का मतलब भी द्यार थी, जी फाइप पलस एक्स, कई दिन में काम कर देगा, चालिस दिन में न, तो तीन सो काम, चालिस दिन का मतलब साड़े साथ यूनिट सी करेगा, अर्थाथ सी की की सेंसी कितना हो गया, धाय, अब इसको छे सो लाने के लिए, आप खुद बोलिएगा, कितना से गुना करना चाहिए, तो आप बोलिएगा, छे सो बराबर फाइवाई टू गुने टी, पांच से कटेगा, एक सो बीस बार में अंसर हो जाएगा, दूसा हो, चल, पहले सी की पी सेंसी लगता है, नए आप लोग को समझ माया, लिख के बता, चलिए सर कर दिये की, ए, बी, सी की पी सेंसी तो आप लोग समझ में आ गया होगा, कितना कितना लिखे थे, पांचार है, छे सो काम करने के लिए, ए और बी ने किया है, विद्यार थी जी, पचीस दिन, फिर ए ने किया है, पंद्रह दिन, फिर ए और सी ने किया है, चालिस दिन, क्या एक्स का मान निकालने आ जाएगा, अब ये तो भै हल करना, अफी का ड्यूटी वनेगा ना, तब दूसो पचीस अपचात्तर, तीन सो इदर आके घट गया, तब बच गया कितना, तीन सो बरावर पाई पलस एक्स इंटूट, पी दूने चालिस अभी पचेस सो, पंद्रह वटा दू ना, अनि सारे साथ में से पाँच जाएगा, अनि एक्स का मान जल्दी बोलिये, पाई बाई टू, अभी आही गया, तो छे सो काम करने के लिए कितना दिन लगेगा, तब छे सो में दू से भाग देंगे, तब पांच से भाग देंगे, एक्सव बीस अदू पर चल जाएगा, अर्था अनसर केतना, कि आप ऐसे भी बोल सकते हैं, पाँच था तो एक्सव बीस, तो आढ़ा है तो दूसव चालिस, यह समझे, एक या था एक्सव बीस देंगे, क्योंकि इप पाच्थी, ताधी पाच्थी, तो समय दूगनार था, दूसव चालिस, नहीं समझे मारा है, आया, असांथा, नक्स्ट, देखिएगा, चाओदा पुन्नांग, दो वटा साथ का मतला, सव वटा साथ पढ़िएगा, इसको बीस पढ़िएगा, और इसको, तो सव बीस राजू, स्यामू हो जाएगा अपन, दूसरा है बंटू, कितना, चले इतना तो आप लोग समझ में आगे, स्यामू और बंटू एक साथ आर दिन तक करते हैं, स्यामू और बंटू, यह नि यह आरा थे, 88 काम हो गया, बच गया पारना, उसके बार बंटू के अस्थान पर राजू आ जाता, यह नि बै हो जाएगा, राजू और उस्याम, तो बारा को कैसे गुना करें कि बारा आ जाएगा, और था था आप कांसर, कि लिख के बताओ, जिने लिख के बनाना है, उनके लिए, सो माने थे, शुरू में किया राजू, चामू और बंटू एक निगारा से आठ दिन, फिर बिद्यार्थी जी बंटू हट गया, आगया अस्यामू और राजू, यह नि बारा गुने एंटी, अब दे का मान एक आगया आप लोग, अभी भी ना समझ मैं, तो फिर से बताया जाए, पन्याएगे, जब फिस एंसी निकल गया, तो आदा काम तो हो गय सही है, किसी काम को करने में बी से तीगुना कुसल है, यह जो है बी से क्या है, तीगुना कुसल है, है लिखा हुआ है तीगुना कुसल है, है लिखा हुआ है तीगुना कुसल है, पोल भे नहीं कर रहे हैं, सही है, अब गप मत कीजिएगा, जब कुसल तीगुना है, तो समय तो एक तिन में लेगा, तो ए और बी का रेश्यो एक तिन में देखिएगा, पहला है, की है नहीं, एक तिन में है नहीं, अंसर कौन होगा, आगे जाने की जरूरत ही, परिच्छा में नहीं है, यहां तो सिखना है, ए भी, आगे लिख रहा है, सी बी से दुगना कुसल है, सी जो है, क्या लिखा हुआ है, तांगे, ए बी से तीन गुना, और सी बी से दुगना, बी से न दुगना, अर्थाच यहां कितना, उल्टा गया है, अचा हाँ टाइम न पूछ रहा थी, तो समय हो जाएगा, तीन एक दू से कटने वाली रासी, छे लाने के लिए जल दी बुले, दू, छे, तीन, अंसर हो गया, दू, छे, तीन, आर्थी किसी काम को करने में दुगना समय लेता है, जितना, उसा, रामपाल उतना ही समय लेता है, जितना की आर्थी और उसा दोनों मिल करके, अच तीनों मिल के नौ दिन में तो सभी की छमताओं का रेश्यों, चलिए सीखे, आर्थी काम करने में दुगना समय लेता है, किस से, उसा से दुगना समय न, तो एक तो इदार दो, लकिन इफिसेंसी, उसका उल्टा न, आर्थी दुगना समय लेता है, समय दुगना इफिसेंसी उसका उल्टा, यहां तक समझ में आ गया, अब देखिए आगे, राम पाल उतना ही समय लेता है जितना की आरतिय उसा एक साथ नहीं अब ध्यान दिज्जे किसकी बात कर रहा है राम पाल कहा समय जो है किस से आरतिय और उसा के बराबर ना देखे क्या लिखा हूँ आरतिय और उसा के बराबर समय लेता है तो ध्यान दिज्जेगा अब समय तो इफिसेंसी का उल्टा न होता है समय जो होता इफिसेंसी का क्या होता है उल्टा अब ध्यान दिज्जेगा मैं आप लोग को ऐसा सिखा दू कि मान लीजे इंदोनों मिलकर के कोई काम एक दिन में इंदोनों मिलकर कोई काम तो पूछ रहा है उसा भी उसा के बारे में क्या लिखा हुआ है जल्द ही बोलिए कौन है आर-ार का मतलब रामपाल पूत नहीं समय लेता है जितना की आर्ती और उसा था, आर्ती और उसा कितना दिन माने थे, तो आर का रिस इफिसेंसी जल्दी बोलीगे, दोनों मिलकर अगर एक दिन, तो रामपाल अखेले एक दिन, हाँ यह न, अर्थात रामपाल की इफिसेंसी कितना होगे, ती चली, रामपाल की इफिसेंसी कित इतना होगा जल्दी बोलिये, इतना आपको समझाने के लिए आपको ध्यान देना चाहिए, डारेक्ट कैसे, यहां तक तो आप लोग सही थे, आगे कह रहा है, रामपाल उतना ही समय लेता है जितना की आरतिया और पूसा तो उतना ही समय लेने का मतलब है, इफिसेंसी भी नहीं होगा cooked pinch Yakakka जबिषिसेंसी त उसा ओर आरतिकी जो इफिसेंसी थे, वो रामपाल के बरावर तो इन दोनों की efficiency अगर तीन तो रामपाल की efficiency वे तीन क्या agree है तो चलिए ही तो पुछ रहा है चमताओं का रेश्योनी एक दो होती रामपाल उतना ही चमय लेता है जितना आर्थी और उसा मतलब आर्थी उसा की जितना efficiency उतना efficiency राम का के ले तो राम की efficiency हो जाएगा थीन फिर से आय समझ मैं जी मैंने आप लोगों को कहा कि रूम साप करने में आप पाचों मिलके जितना समय लेंगे उतना ही समय में मैं अकेले कर दूँगा मतलब आप पाचों की जो efficiency होगा उतना efficiency मेरा केला हो इन दोनों ने जितना समय लेगा उतना ही समय में या केले इसका मतलब इसकी efficiency होगा इन दोनों के बराबर अलीक के बना की तो बता दिया आप लोगो यदि आप घर बैठे अपनी परीक्षा की अच्छी तयारी करना चाहते है तो प्ले स्टोर से स्टडी ट्रेंड एप को डाउनलोड करे